नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWSONE11 और मैं हूं आपके साथ निर्भय किशोर। 22 मार्च 2020 का वो पल लोगों के जेहन में रहेगा, क्योंकि आज पहली बार ऐसा देखने को मिला बहुत दिनों के बाद, जब पूरा देश सन्नाटे के साथ था, पूरा देश प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा की गई आह्वान का सम्मान कर रहा था, जब पूरा देश सन्नाटे में था कि उसे corona virus के विरुद्ध एक लड़ाई लड़नी थी और वो लड़ाई छिड़ चुकी है। और इस लड़ाई के साथ साथ जैसे ही प्रधानमंत्री मोदी ने देश को संबोधित करते हुए गुरुवार को लोगों से आह्वान किया था कि आप जनता कर्फ्यू के समर्थन के साथ साथ शाम में अपने घर पे थाली बजाएं, शंखनाद करें, मृदंग बजाएं और उसका नजारा दिखा जब ठीक 5 बजा और लोगों ने प्रधानमंत्री मोदी के कहे अनुसार घंटी बजाई, शंख बजाए, थाली और कई और भी चीजें बजाई जो कि देखने को मिला। इस दौरान कई लोग प्रधानमंत्री मोदी के इस समर्थन में, प्रधानमंत्री मोदी के इस आह्वान के बाद समर्थन में उतरे, जनता कर्फ्यू का समर्थन किया, जिसके बाद प्रधानमंत्री मोदी ने अब लोगों को धन्यवाद दिया है। जिस तरीके से 5 बजे के बाद से प्रध-, प्रधानमंत्री मोदी ने कई ट्वीट किए हैं और इस ट्वीट को लेकर के सबसे पहली बात प्रधानमंत्री मोदी के अब से ठीक 1 घंटे पहले की हुई इस ट्वीट के बारे में बात करते हैं। जब प्रधानमंत्री मोदी ने ट्वीट करके लिखा है कि corona virus की लड़ाई का नेतृत्व करने वाले प्रत्येक व्यक्ति को देश ने एक मन होकर धन्यवाद अर्पित किया है, देशवासियों को बहुत बहुत आभार, हैशटैग जनता कर्फ्यू। ये प्रधानमंत्री मोदी के वो शब्द हैं जब उन्होंने कहा था कि जिस, जिस तरीके से इस लड़ाई के लिए लोगों को थाली बजाकर हम उनका सम्मान करेंगे, उस सम्मान के ठीक बाद जैसे ही लोगों ने, पूरे देश ने थाली बजा करके, शंख बजा करके सम्मान किया, उसके बाद प्रधानमंत्री मोदी ने अपने वक्तव्य दिए हैं और उन्होंने ट्वीट किया है। उस ट्वीट के माध्यम से उन्होंने लोगों को धन्यवाद की वो बात दिलाई। इसके बाद उन्होंने आगे लिखा है, एक दूसरे ट्वीट में उन्होंने लिखा है कि ये धन्यवाद का नाद है, लेकिन साथ ही एक लंबी लड़ाई में विजय की शुरुआत का भी नाद है। उस नाद का जिसको हम शंखनाद की बात कर रहे हैं, जिसमें थाली से निकली उस ध्वनि की बात कर रहे हैं, जिसमें मृदंग और कई ऐसी वाद्य यंत्रों की ध्वनि की बात की गई जब पूरा वातावरण गूंज रहा था। उस बीच प्रधानमंत्री मोदी के बाद जिस तरीके से ये ट्वीट आए हैं वो साफ तौर पे अंकित करते हैं कि ये शंखनाद है जो कि विजय की शुरुआत की नाद है। आइए इसी संकल्प के साथ, इसी संयम के साथ एक लंबी लड़ाई के लिए अपने आप को बंधनों में बांध लें। सोशल डिस्टेंस की भी उन्होंने बात की है और जिस तरीके से एक नए शब्द सब, सबके जहन में आए हैं, सोशल डिस्टेंस, यानी कि समाज से आप दूर होइए, क्योंकि आप खुद को सुरक्षित करेंगे तो ही आप समाज को सुरक्षित कर सकते हैं। हालांकि उसके बाद अपने अब से 1 घंटे पहले उन्होंने 2 ट्वीट किया था, अब से ठीक आधे घंटे बाद उन्होंने एक ट्वीट और किया था और उसमें उन्होंने लिखा था, आज का जनता कर्फ्यू भले ही रात 9 बजे खत्म हो जाएगा। प्रधानमंत्री मोदी ने जैसे ही आह्वान किया था कि रविवार की सुबह 7 बजे से लेकर के रात 9 बजे तक ये जनता कर्फ्यू लगाई जाएगी क्योंकि ये जनता के द्वारा जनता के लिए लगाई गई ये कर्फ्यू होगी। लेकिन इसके बाद से उन्होंने अब कहा है कि ये 9 बजे तो खत्म हो जाएगी, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि हम सेलिब्रेशन शुरू कर दें, इसकी सफलता ना माने। यह लंबी लड़ाई की शुरुआत है। आज देशवासियों ने बता दिया है कि हम सक्षम हैं, निर्णय लें और बड़ी से बड़ी चुनौती का एक होकर हम इसे सामना करें और इस चुनौती को हम हराएंगे। मैंने कई सारे ट्वीट किए जिसमें तीसरी ट्वीट थी, मैं चौथी ट्वीट बात कर रहा हूं जो कि ठीक अब से आधे घंटे पहले की गई है, क्योंकि ये ट्वीट है देश में कई ऐसे देशों को Lockdown करने की बात की गई है। उसके बाद से जिस तरीके से फैसला लिया गया है, उसके बाद से प्रधानमंत्री मोदी का ये ट्वीट है जिसमें उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार और राज्य सरकारों द्वारा जारी गए किए गए निर्देशों का पालन करें। जिन जिलों और राज्यों में Lockdown की घोषणा हुई है वहां घरों से बिल्कुल बाहर न निकलें। इसके अलावा बाकी हिस्सों में भी तब तक बहुत जरूरी ना हो तब तक घरों से ना बाहर निकलें। यानी कि आज का दिन पूर्ण रूप से समर्पित है देश की सुरक्षा के लिए, आपकी सुरक्षा के लिए, हमारी सुरक्षा के लिए, अपने समाज की सुरक्षा के लिए, क्योंकि इस महामारी रूपी काल को खत्म करने के लिए ये एक लंबी जंग होगी और इस जंग से निपटने के लिए आपको, हमें सबको एकजुट होना पड़ेगा और इस एकजुटता के साथ-साथ हमें इस लड़ाई को पार करना पड़ेगा। इसलिए आपकी सुरक्षा का ख्याल रखते हुए, अपनी सुरक्षा, समाज की सुरक्षा, सबकी सुरक्षा, अपने परिवार की सुरक्षा का ख्याल रखते हुए आप भी सरकार द्वारा जारी एडवाइजरी पर ध्यान दें, आप भी विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा जारी की गई एडवाइजरी पर ध्यान दें, जिस तरीके की भी नियमें बताई जा रही है उसका पालन करें। साथ ही साथ किसी भी तरीके से आप, अगर आपके पास कोई ऐसी खबरें आती हैं तो उससे आप पैनिक ना हो, क्योंकि पैनिक होने से कुछ नहीं होगा, बल्कि संयम से काम लें, सुरक्षा बरतें। और NEWSONE11 भी आपसे यही अपील करता है। फिलहाल इतना ही, बने रहे NEWSONE11 के साथ। नमस्कार।
बिहार और झारखंड की तमाम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।